तो गाइस जैसा कि आप सभी लोग को याद होगा कि हमारे माइनक्राफ्ट वर्ल्ड में एक इतना बड़ा infinite ultra giant gold farm है, जिसके थ्रू मैं कुछ इस टाइप के बड़े बड़े गोल्डन मेंशंस बना सकता हूँ, वो भी अनलिमिटेड बट हाँ इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये सारा गोल्ड इकट्ठा करने के लिए मुझे नेदर की रूफ पे जाना पड़ता है और वहाँ पे जाके बहुत देर तक खड़े रहना होता है। और उसके बाद भी मुझे काफ़ी सारे गोल्डन नगेट्स मिल तो जाते हैं, लेकिन बहुत सारी गोल्डन स्वॉर्ड होती है जिसे मुझे स्मेल्ट करके उसमें से गोल्ड नगेट निकालना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में मैं इसी काम को आसान करने वाला हूँ। सबसे पहले मैं एक ऐसा सिस्टम बनाऊँगा जिससे गोल्डन फार्म का सारा सामान हमारे इस वर्ल्ड में आएगा और उसके बाद मैं बनाऊँगा ऑटो सोर्टर जिससे सारा सामान सेपरेट हो जाए। और जब गोल्डन स्वॉर्ड सेपरेट हो जाएगी तो मैं उसे डालूँगा ऑटो स्मेल्टर में, जिससे स्मेल्ट होकर मुझे बहुत सारा नगेट्स मिल जाएगा। और फिर उसके बाद एक ऐसा सिस्टम बनाएँगे कि सारा सामान एक जगह इकट्ठा हो जाए। यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। मुझे मालूम है काफ़ी ज़्यादा दिन हो गए हैं, बट हाँ आज जो हम लोग करने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। All right guys, welcome to my beautiful world. कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना यार इस जगह पे वापस आके। वही पीछे अपना पुराना गोल्डन मेंशन, उसके पीछे अपना स्टैचू जो कि बिल्कुल मेरी तरह ही है। खैर मेरा ही स्टैचू है, मेरी तरह ही होगा ना। बाकी हाँ यार, चार तरफ़ के नज़ारे बहुत अच्छे लग रहे हैं। वहां पीछे अपना कासल भी है जो कि मुझे अभी नजर नहीं आ रहा है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा दूर है। फिलहाल हाँ अभी जल्दी से चलते हैं नीचे, मुझे आज बहुत ज़्यादा काम है तो बातें कम करेंगे ज़्यादा बेटर रहेगा। फिलहाल एक चीज़ मैं तोड़ना भूल गया, वेट वेट वेट, <laughs> इसको जल्दी से चल के तोड़ते हैं यार। यहाँ पर स्काफ फोल्डिंग लगा के मैं ऊपर चढ़ा हुआ था ताकि वीडियो की स्टार्टिंग में एक अच्छा सा व्यू आ जाए अपने इस न्यू मेंशन और स्टैचू का। और एक ब्लॉक ऊपर रह गया यार, खैर छोड़ो, उसके ऊपर बाद में बात करेंगे। आज हमें बहुत सारा काम करना है। तो सबसे पहले देखो हमारा क्या रास्ता, हाँ हमें जाना है नेदर की रूफ पे और वहां से एक मेरे को माइन कार्ट का सिस्टम बनाना है जिसके थ्रू सारा का सारा सामान माइन कार्ट से होता हुआ हमारे वर्ल्ड में आ जाए। अब यार देखो माइन कार्ट चलाने के लिए जरूरत पड़ती है रेल की, वो ऐसे जमीन पे नहीं चलती है, उसके लिए हमें एक पूरा रेलवे ट्रैक बिछाना पड़ता है और हमें जितना डिस्टेंस कवर करना है उसके लिए मुझे बहुत सारी रेल चाहिए होगी। एक बारी मैं चेक कर लेता हूँ मेरे पास कितनी पड़ी है। मैंने रिसेंटली सेपरेट करके रखी थी और मेरे पास बहुत कम रेल है। बट हाँ मेरे पास एक ऐसा आइडिया है जिसके थ्रू मैं इस एक रेल से इन्फानाइट रेल बना सकता हूँ। मीन्स हम लोग सबसे पहले बनाने वाले हैं एक रेल ड्यूपर, और रेल ड्यूपर बनाने के लिए हमें चाहिए होंगी स्लाइम ब्लॉक, और स्लाइम ब्लॉक हमें मिलेंगे स्लाइम को मार के, और स्लाइम हमें मिलेगी <laughs> स्वैम्प बायोम में, जो कि यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं, थोड़ी सी दूर है। तो फटाफट से भी वहां पे पहुंचते हैं। बट हाँ वहां पर जाने से पहले उज्जवल दा योद्धा को कुछ हथियार ले लेने चाहिए। हथियार नहीं, वस्त्र में, वस्त्र आर्मर को हिंदी में क्या बोलते हैं यार, मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताना। फिलहाल मैंने अपना नया वाला आर्मर यहाँ पर एकदम तमीज से सजा रखा था। लेट्स गो, एक एक सामान उठा के मैं जल्दी से पहनता हूँ। ओके पैंट हो गई, चेस्ट प्लेट भी हो गई। ओए, अच्छा इलाइट्रा पहना हुआ है, वेट कोई नहीं, इलाइट्रा पहने रहते हैं। आ, इसको हटा के नहीं, मैं इलाइट्रा से उड़ के ही जाना पसंद करूंगा। चल भाई चल, तू वापस जा, हेलमेट दो बस। लेट्स गो।
सब कुछ हो चुका है अभी, मैं थोड़ा अजीब सा लग रहा हूँ, ऐसा लग रहा है ऐसे पेटी कोट पहना हुआ है। <laughs> मतलब अजीब सा हो जाता है, ऊपर कुछ नहीं है, नीचे से बंदा मोटा लग रहा है और हेलमेट भी कुछ वैसा हैवी सा है। पर ठीक है, मैंने लाइटर पहना हुआ तो मैं बिना रॉकेट के क्यों जा रहा हूँ? लेट्स गो रॉकेट लगाते हैं और जल्दी से भी चलते हैं सीधा स्वैम बायोम में। बाकी चलते चलते मैं आपको दूर से अपने कासल का एक प्यारा वाला व्यू भी दे देता हूँ। भाई भाई भाई। कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग रहा है वैसे। यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें अभी मुझे करनी है ठीक, जो कि मैं बाद में करूँगा। अभी एक 20 मिलियन सरप्राइज़ है जिसकी मैं ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा हाइप बना चुका हूँ, बट मुझे मालूम है मैं आपको बहुत ज़्यादा वेट करा रहा हूँ उसके लिए रियली सॉरी, बट वो जल्दी आएगा, शायद से जनवरी में आएगा, ठीक है। बाकी मैं स्वयं बायो में पहुँच चुका हूँ, बट स्लाइम मुझे शायद अभी नहीं मिलेगी, मुझे रात होने का वेट करना पड़ेगा यार। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जब तक मैं थोड़ा बहुत खाना इकट्ठा कर लेता हूँ अपने लिए, क्योंकि ये जितनी भी शीप है ये सभी मुझे अभी कुक्ड फूड देगी, क्योंकि अपनी स्वॉर्ड पे फायर एक्सपेक्ट लगा हुआ है। जिनको भी मैं मारूंगा वो जल जाएंगे और सब कुछ कुक्ड मेरे को मिलने वाला है। लाओ भाई, इससे मुझे मिला कुक्ड मीट, तू दे भाई कुक्ड मीट, तू भी दे। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल बकरियां मारते मारते रात होने वाली है, बट अभी तक मुझे एक भी स्लाइम नजर नहीं आया है। शायद अभी अच्छे से रात नहीं हुई है। मून अभी भी वहां से धीरे धीरे निकल रहा है। ओ वेट, सामने मुझे स्लाइम दिख गया। <laughs> अब पिटाई बहुत बुरे वाला। और अब तो वैसे भी जैसी एकदम अंधेरे वाली रात होगी ना, ये कॉन्टिन्यूसली एक के बाद एक स्पॉन होते रहेंगे। और मेरी स्वॉर्ड पे लूटिंग थ्री है ना? नहीं यार, मेरी स्वॉर्ड पे लूटिंग थ्री नहीं है। अगर लूटिंग थ्री होता ना तो मुझे एक ही बार में बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्लाइम मिलती, बट हाँ मुझे इतनी ज़्यादा भी नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ और सिर्फ चार ही ब्लॉक बनाने हैं, तो इतने में काम हो जाएगा। एक तो ओ, एक में ही तीन मर गए, मैं तो सोच रहा था चार तक की गिनती जाएगी। चलो एक ही स्लाइम से तेरह स्लाइम बॉल इकट्ठी भी हो गई। और क्या है भाई? ओके ओके, एक और मेरे को दिख चुका है, लेकिन तुम्हारी भैंस के हटो। ओ तेरी नॉक बैक टू तो मजेदार चीज है। चलो एक क्रीपर निकल यहाँ से एक किलोमीटर दूर। <laughs> ओ भाई ये तो सच्ची में ही बहुत ज्यादा दूर जा रहा है। तो तुम्हें समझ नहीं आ रही है यार, कहाँ भिड़ रही है देखे <laughs> खुद ही लग रहा है, खुद ही मर जाएगा अभी। तीन दो एक, ये देखो बेचारे मेरे को मार रहे हैं, चोट इनको खुद को पहुंच रही हो। गया ज़ॉम्बी तो खुद मरने वाला, तेरे को पता है ये बात। ओके इधर आवे, तेरे चक्कर में ये ज़ॉम्बी से रैप्टे खा रहा हूँ, एक में ही चार हो जाओगे। लेट्स गो. ओए कोई बचा क्या? मैं भैंस की तू पिटा, तेरे भर दूंगा मैं, निकल यहाँ से, दिमाग खराब कर रहा है। स्लाइम बड़ी वाली, मैं आ रहा हूँ, एक सेकेंड, एक एक से, ओ तेरी एक, अब पड़ेंगे इसके दो तीन चार पाँच। ओ हो हो झुंड में आ, ले ओ, आ, तुम भी, ओए <laughs> ओ तेरी क्रीपर यार, तू तो बहुत बड़े आदमी है यार। माइनक्राफ्ट इतना अच्छा गेम क्यों है यार, इतना मजा क्यों आ रहा है मेरे को इसमें? ले तेरी ऐसी तैसी, इनको मैं पीटते रहता हूँ, इतना पीटता हूँ तब भी मुझे आज इन्हें मारने में इतना मजा आ रहा है। देखो कितना अच्छा लगा क्रीपर फूटता हुआ। <laughs> मैंने कुछ ज़्यादा ही जज्बाती हो रहा हूँ। ओके गाइस, तो भी मेरे हिसाब से बहुत सारा सामान इकट्ठा हो चुका है। और मैंने एक चीज़ नोटिस करी, मुझे पता है इतनी देर से ये डैमेज, भाई क्या हाल कर रखा है इन्होंने मेरा, ये देख रहे हो क्या शक्ल कर दी। हाँ तो मैं कह रहा था मेरे को ये जो थोड़ा बहुत डैमेज भी आ रहा था ना, वो शायद इसीलिए था क्योंकि मैंने इलाइट्रा पहना हुआ था, ना कि अपनी चेस्ट प्लेट। मैं पता नहीं कैसे भूल गया। Let's go, फिलहाल अभी मैं वापस आ चुका हूँ। काश भिड़ू ना, वरना सही में मर जाऊंगा। चेस्ट प्लेट नहीं पहनी मैंने। Let's go, अभी सेफ लैंडिंग हो चुकी है। अब जल्दी से जो जो और सामान चाहिए बना लेते हैं। हाँ तो मुझे चाहिए होंगे कुछ ऑब्जर्वर्स, और ऑब्जर्वर काश मेरे पास पड़े हों। वेट, इस वाली ये तो चेस्ट खाली है, मेरे कासल में हो सकते हैं, बट हाँ मैं कासल नहीं जाऊंगा, मुझे हर एक चीज़ यहीं पे बना के रखनी है। ऑब्जर्वर के लिए मुझे nether quartz, red stone dust और थोड़े बहुत कॉबलस्टोन चाहिए होते हैं, जो कि मैंने चेस्ट से निकाल ली है। अब let's go, जहां तक मुझे याद है इसकी रेसिपी कुछ ऐसी होती है, पहले तीन यहाँ, फिर तीन यहाँ, और एक नेदर क्वार्ट्ज यहाँ पे, फिर दो रेड स्टोन। ओके let's go, यही होती है ऑब्जर्वर की रेसिपी। जल्दी से थोड़ा थोड़ा और डालते हैं क्योंकि मुझे इस टाइम पे तीन ऑब्जर्वर की जरूरत है वैसे। ओके तो अभी मैंने यहाँ पर तीन ऑब्जर्वर क्राफ्ट कर लिए हैं। अब मुझे बनाना है एक पिस्टन, और पिस्टन की रेसिपी, उसके लिए मुझे वुड चाहिए होगा ना, वुड निकालते हैं। ओके अभी फिलहाल मैंने वुडन प्लैंक्स ले लिए हैं और थोड़ा बहुत आयरन भी ले लिया है, क्योंकि जहां तक मुझे याद है पिस्टन में आयरन की जरूरत पड़ती है। बट यार मुझे ना सच्ची बताऊँ, मुझे रेसिपी याद नहीं आ रही। बीच में, हाँ बीच में आयरन जाता था और शायद रेड स्टोन डस्ट। ओके तो यही होती है पिस्टन की रेसिपी। Let's go. मुझे पिस्टन नहीं, मेरे को स्टिकी पिस्टन बनाना है, वो भी सिर्फ एक। पहले मैं एक नॉर्मल पिस्टन क्राफ्ट कर लेता हूं। अब इस पिस्टन को मुझे यहाँ पे रख के इसके ऊपर एक स्लाइम रखना है, जिससे स्टिकी पिस्टन बन जाएगा। भाई इतने दिनों बाद खेल रहा हूँ, सच्ची में मुझे काफी ज्यादा अजीब सा लग रहा है। ऐसी छोटी मोटी चीजें मैं भूल गया हूँ। अभी स्लाइम ब्लॉक बना लेते हैं खूब सारे, उसके लिए मुझे ज्यादा कुछ नहीं रखना, हर एक ब्लॉक में स्लाइम रखनी है बस। ऑल राइट, तो पांच स्लाइम ब्लॉक बन चुके हैं। अब जल्दी से चल के मुझे इसे यहाँ पर लगाना होगा। ओके तो मुझे सबसे पहले ना चार स्लाइम ब्लॉक लगाने हैं। एक सिंपल मैं ऐसे प्लेस कर देता हूँ, बाकी जो चार है वो कुछ इस तरीके से मेरे को यहाँ पे लगाने हैं, एक पीछे लगाना है बस। अब बस मुझे ना ऑब्जर्वर जो है उन्हें सही से प्लेस करना है कि जो ऑब्जर्वर का एरो होता है ना, कहाँ कहाँ चला गया, नीचे से दिखेगा, हाँ ये वाला, ये ऐसे अपवर्ड में हो, ऊपर की तरफ में हो। अभी तो जैसे उस डायरेक्शन में है, तो मुझे कुछ इसे इस तरीके से प्लेस करना है, अपवर्ड में हो, तो वो शायद ऐसे प्लेस हो जाना चाहिए। वेट में ट्राई करता हूँ। हाँ नहीं ये डाउनवर्ड है, वेट ऊपर से प्लेस करना होगा। अरे भैंस की टांग, इतने सारे ज़ॉम्बी कहाँ से आ रहे हैं? अबे पागल हो गए हो क्या? अपने कुत्ते को उठाता हूँ, रुक जाओ। ए, मेरी सिक्योरिटी कौन करेगा यहाँ पे? उठ उठ तेरी ऐसी की तैसी, ले खाना खा, खाना खा तू, और मेरे को इनसे बचा, इससे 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 बचा। ये देख मार रहा है मेरे को, मार इसको, इसकी ऐसी की तैसी। बोल ले, खुद ही मर रहे हैं बेचारे मेरे को छू छू के। तो मुझको भी ये वाला जो ऑब्जर्वर है ना वो इस जगह पे प्लेस करना है, वो भी बिल्कुल अच्छे से, जैसे मैंने पहले करा था। हाँ अभी बिल्कुल एकदम करेक्ट है। और अब मुझे यहाँ पे वो रेल रखनी होगी जो कि मुझे ड्यूप करवानी है। तो पावर्ड रेल को ड्यूप करवा लेते हैं क्योंकि वो बहुत ज्यादा फास्ट कर देगी हमारे इस प्रोसेस को। मतलब माइनकार्ट अगर उस पर चलेगी तो वो बहुत तेज स्पीड में चलेगी। तो इसीलिए मैं सबसे पहले पावर्ड रेल को चूज करने वाला हूँ। तो अभी जल्दी से चढ़ते हैं ऊपर, और ये वाली जो पावर्ड रेल है इसको मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। ले बहुत हो गया तेरा, बैठे रहा चुपचाप यहाँ पे, पीछे पीछे लगा हुआ है। मुझे ना थोड़ा सा नीचे का मामला क्लियर करना पड़ेगा, अदरवाइज ये जो पिस्टन है ये मूव नहीं होंगे। अब मुझे एक स्लाइम ब्लॉक यहाँ पे लगा देना है और थोड़ा सा ऊपर जाने के लिए डर्ट का यूज करना है, क्योंकि अब बस ऊपर एक स्टिकी पिस्टन लगेगा। और स्टिकी पिस्टन लगाने के लिए ना मैं काम करता हूँ डर्ट यहाँ पे लगा देता हूँ। डर्ट जितनी भी मैं लगा रहा हूँ सारी टेम्प्रेरी है, बाद में मेरे को हटानी ही है। ये हो गया, अब बस ऊपर ऑब्जर्वर लगाना है और जो कि मैंने उल्टा लगा दिया है, इसको मुझे इस डायरेक्शन से लगाना होगा। अब ये बिल्कुल परफेक्ट है, सब कुछ डन है। अब बस मुझे इसके अंदर पावर डालनी है। और बे यार ये शवल कितनी ज्यादा फास्ट है मेरी, देखना नीचे के दो स्लाइम ब्लॉक ही टूट गए भाई, पता भी नहीं चला। नुकसान भी होते हैं यार काफी ज्यादा एफिशिएंसी फाइव लगाने के। ठीक है, तो अभी ना मैं आपको एक बहुत सिंपल सी एक बेसिक चीज सिखाने जा रहा हूँ जो कि आपके बहुत ज्यादा काम आने वाली है। आप लोग को पता हो, रेड स्टोन का थोड़ा नॉलेज हो, तो हम लोग ऐसे कॉन्टिन्यूसली करंट देने के लिए क्या यूज करते हैं, दो ऑब्जर्वर को आमने सामने लगा देते हैं, फिर ऐसे करंट जो है रुक रुक के जाते जाता है, है ना। तो अभी ना मुझे एक लीवर चाहिए होगा उसे टेस्ट करने के लिए कि वो वर्क कर रहा है, उससे रेल ड्यूप हो रही है या फिर नहीं। ठीक है, तो अभी मैं लीवर यहाँ पे लेकर आ चुका हूँ, ये वाली डर्ट को हटा देते हैं, लीवर यहाँ पे लगा के इसे ऑन करते हैं। ये मैंने इसे करा पीछे, बट रेल ड्यूप नहीं हुई। वेट वेट वेट, मैंने एक छोटी सी गड़बड़ जो कर रखी है, तो रेल कहां से ड्यूप होगी, दोनों मैं शायद सेम नहीं लगा सकता। ओके, तो मैं वाली रेल लेकर आ चुका हूँ, इसको यहाँ पे रख देते हैं, दोनों कनेक्टेड है, इसको हटा देते हैं। अब ये आराम से काम करेगा और मैं इसको एक्स से तोड़ना चाहिए। इसको ये स्टार्ट करा और यहाँ पर आप देख लो दो एक्स्ट्रा आ गई और वो वाली भी वहीं पर लगी हुई है। अब मैं इसे जितनी बार भी बंद चालू करूंगा ना, इसमें से रेल ड्यूप होते जाएगी होते जाएगी, वो देखो। बट इसकी पता है प्रॉब्लम यही है कि मुझे बार बार ही बटन दबाना पड़ेगा। और अगर आपको ये लीवर वाली थिंग भी बोरिंग लग रही है तो आप दो ऑब्जर्वर बना के ले आना और उसको कुछ इस तरीके से रखना, मतलब ये काफी ज्यादा क्रेजी हो जाएगा वैसे। तो एक यहाँ पे रखना है, एक इसके मुंह के आगे ही रखना है, जैसे इसका फेस इधर है तो इसके अपोजिट साइड से। अब ये देखो बार बार लाइट जल रही है, इसका मतलब हर थोड़ी थोड़ी देर में करंट पास हो रहा है और वही करंट अगर मैं इस ऑब्जर्वर तक पहुंचा दूं तो ये अपने आप ही आगे पीछे होता रहेगा। और वो देखो भाई कितना सारा हमें यहाँ पर रेल मिलते रहेगा। मुझे बस यहाँ पर खड़े होके ना इस रेल से नहाते जाना है। वैसे काफी ज्यादा बेकार है, मैं ऐसे दूर थोड़ी आऊंगा यार लेने। इसका एक मेरे पास सस्ता सा सोल्यूशन है कि मैं यहीं पर एक वॉल बना दूं जिससे कि वो भिड़ के यहीं पे गिरे, ये काफी सही है। यप, अभी मैंने एक मस्त वॉल बना दिया है, अब जितना भी रेल है वो सारा का सारा यहीं पे गिरने वाला है। वैसे इस फार्म की इतनी जरूरत पड़ती नहीं है, तो आप चाहो तो कलेक्टर होपर होपर लगा के सब कुछ बना सकते हो। बट हाँ, आज के लिए मुझे शायद इतना रेल भी ज्यादा ही पड़ने वाला है। गाइस बहुत सारा रेल इकट्ठा हो गया सिर्फ और सिर्फ दो से तीन मिनट में, मुझे और की जरूरत नहीं है। चलो भाई इसे बंद करो। अब तो एक मिनट, ये मशीन भी बंद करो, कुछ करना नहीं है, बस ये रेड स्टोन पे ऐसे एक हाथ मार के वो डस्ट मेरे को वहां से हटा देनी है। अभी मैं बनाने वाला हूँ एक ड्रॉपर जो कि अपने उस फार्म से सारा सामान नीचे गिराएगा। ड्रॉपर बनाना है, होपर बनाना है, जो जो चीजें हैं ना वो सारी बना के मैं अपने एक शलकर बॉक्स में ले चलता हूँ, क्योंकि चेस्ट में ले जाऊंगा मतलब इन्वेंट्री में ले जाऊंगा तो इतना स्पेस नहीं रहेगा मेरे पास। Let's go. तो शलकर बॉक्स रखते हैं यहाँ पे, अभी सारा सामान उठा के बना के इसमें रखना स्टार्ट करते हैं। ड्रॉपर बनाने के लिए थोड़े बहुत कॉबल स्टोन चाहिए होंगे जो कि मेरे पास है, बट हाँ थोड़ा बहुत आयरन भी चाहिए होगा हॉपर्स बनाने के लिए। तो मैं सीधा जाने वाला हूँ अभी आयरन फार्म पे और let's go. क्या ही प्यारी लैंडिंग कर रहा हूँ मैं आज को। ओ, नहीं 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 नहीं, पहुंच गया।
भाई भाई भाई, मैं बोल ही रहा था क्या प्यारी लैंडिंग कर रहा हूँ और तभी बस अपना ये खतरनाक सुपर जेट क्रैश होते होते बचा है। लेट्स गो ये होती है प्यारी लैंडिंग सीधा चेस्ट पे और मेरे पास बहुत सारा आयरन है यहाँ तो। बस बहुत है, इतने में तो बहुत सारे होपर्स बन जाएँगे और ऑलरेडी वहाँ पे काफ़ी सारे होपर पड़े भी हुए हैं। ऐसी बात नहीं है कि मेरे को सब कुछ बनाना ही पड़ेगा। ऑल राइट तो ये मैं पहुँच चुका हूँ अपने मेंशन पे वापस और अभी मेरे को बना लेना चाहिए सब कुछ। लेट्स गो क्राफ्टिंग टेबल में सबसे पहले होपर बनाते हैं। होपर के लिए मुझे चेस्ट चाहिए चेस्ट के लिए वुड चाहिए, वापस जाना पड़ेगा वुड लेने यार। ठीक है गाइस तो भी मैं एक स्टैक वुडन प्लैंक्स लेकर आ चुका हूँ और इस बारी मैं अपने इस मेंशन में बैक साइड से एंटर होने वाला हूँ। ये काफ़ी बढ़िया था अगर मैं इसमें नहीं भिड़ता तो। मैं मज़े मज़े में एंटर कर गया यहाँ पर, ठीक है। हाँ तो अभी सबसे पहले चेस्ट ही बना लेते हैं क्योंकि चेस्ट बनाना सबसे ज़्यादा सिंपल होता है। इसको आठ चेस्ट मैंने बना लिया, आठ ऊपर बहुत ज़्यादा हो जाएँगे बट ठीक है, बन जाए, सही है। हाँ होपर की रेसिपी <laughs> यार मेरे को किसी भी चीज़ की रेसिपी नहीं आती क्या? वेट शायद ही होती है, मैं ट्राई कर लेता हूँ। नहीं नहीं, रुको, एक, दो, तीन, चार और एक यहाँ। ओ नाइस यही होती है होपर की रेसिपी तो एक, दो, तीन, चार, आठ ही ऊपर बना लेते हैं। ज़्यादा हो जाएँगे, कम तो नहीं पड़ने वाले। अब बाकी बारी आती है ड्रॉपर की। ड्रॉपर ऐसे बनते हैं, बीच में एक डस्ट ओ राइट मैं बिल्कुल सही था। तो बना लेते हैं, ये भी छः बना लेते हैं। मुझे बनानी है mine carts but mine cart mine cart की एक प्रॉब्लम है कि ये ना एक बार में अलग स्पेस लेगी। ये देखो, एक के ऊपर एक नहीं आ पाती ना तो मेरे को भी शलकर बॉक्स में ना सामान रखना भी स्टार्ट करना चाहिए। जैसे होपर हो गया ड्रॉपर हो गया। ओके तो मैंने चार से पाँच माइन कार्ट विद चेस्ट बना लिया है माइन कार्ड्स बना लिया है होपर है ड्रॉपर है और कुछ ग्लास इकट्ठे कर लिए हैं जो कि आपको पता चल जाएगा कि इनका वहाँ पे चल के क्या यूज़ है। वैसे इतना ज़्यादा यूज़ नहीं है बट हाँ मैं इनको यूज़ में लेने वाला हूँ, क्योंकि इससे अगर कुछ भी बिल्ड करो तो वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। फिलहाल अभी जल्दी से चलते हैं नेदर में बट हाँ वहाँ पर जाने से पहले मुझे एक एंडर पर्ल चाहिए होगी, तभी मैं नेदर की रूफ पे जा पाऊँगा जो कि इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है। लेट्स गो मैं एंडर पर्ल लेने के लिए मुझे अपने कासल में आना ही पड़ा आखिर, क्योंकि मेरी वहाँ पर किसी भी चेस्ट में यार एंडर पर्ल नहीं थी। मैंने बहुत सा सामान वहाँ भी ले जाके रखा है बट उस एंडर पर्ल मेरे को नहीं मिली। यहाँ पर है। अरे यार, सही में एंडर पर्ल नहीं है मेरे पास। वेट ओ यार ये तो आई ऑफ़ एंडर मैं खुश हो गया था एक बार। ओके ये पड़ी। थर्टीन मिली है सीधा। वैसे एक लेडर भी चाहिए होगी बट हाँ मैं ऑलरेडी एक दो बार गया हूँ तो लेडर वहाँ पर लगी हुई है तो कोई ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं। जल्दी से रॉकेट निकालते हैं और चलते हैं नेदर रूफ पे बट उससे पहले गेट खुलवाना है और वापस घूम के जाना है। ऊह, मैंने कितना ज़्यादा अच्छा टर्न मारा था यार। तुक्के तुक्के में मैं कभी बार कुछ बढ़िया कर जाता हूँ कसम से। Let's go let's go let's go तो ये मैं आ चुका हूँ नेदर में और अभी ना गाइस ये क्या हो रहा है? एक सेकंड आराम से आराम से भाई, पता नहीं झटका सा आया गेम में। हाँ तो मैं कह रहा हूँ कि अभी ना मुझे ये वाला पोर्टल तोड़ना पड़ेगा बट वेट मैंने पोर्टल तो तोड़ दिया है लेकिन ओ नहीं, मेरे पास फ्लिंट एंड भाई लकीली मेरे पास फ्लिंट एंड स्टील था, वरना मैं क्या हो वापस कहाँ से जाता वैसे? फायर चार्ज ढूंढना पड़ता मेरे को।
मैं वापस चले जाता हूँ और भाई रुक जाओ, मेरे को मरना नहीं है आराम से। ओके तो अभी बस मुझे ना ये वाला पोर्टल तोड़ना है, क्योंकि अब इस पोर्टल को मुझे अपने उस वर्ल्ड में दूसरी जगह से लिंक करना होगा। फ़िलहाल मैं लास्ट टाइम यहीं से ऊपर गया था तो अभी भी यहीं से चलते हैं। ओके तो अभी फ़िलहाल मैं ब्लॉक लगाते लगाते ऊपर आ चुका हूँ। ये रही वो लेडर जहाँ से मैं लास्ट टाइम गया था बेड रॉक की रूफ पे और इस बार भी मैं आ चुका हूँ। अब मुझे यहाँ से जाना है साउथ डायरेक्शन में और ये पोर्टल मैंने इसलिए बनाया है ताकि अब जब मैं अपने वर्ल्ड में बाहर निकलूँ मैं इस पोर्टल के थ्रू निकल पाऊँ। तो हमें थोड़े बहुत पोर्टल लिंक करने होंगे, क्योंकि इसी पोर्टल के थ्रू माइन कार्ट और हमारा सारा सामान उस वाले वर्ल्ड में जाने वाला है। खैर ठीक है, अभी साउथ डायरेक्शन ये वाली है, जल्दी से चलते हैं। अब मुझे आदत हो चुकी है, मुझे देखना ही नहीं पड़ता, बस मैं ऊपर आता हूँ और सीधा फार्म पे जाने लगता हूँ। ये अपना पुराने वाला फार्म है। आ, मुझे अपना नया वाला फार्म ढूंढना है जो कि हमने मैग्मा ब्लॉक वाला बनाया था। कहाँ गया? ओके वो रहा। लेट्स गो यहाँ पर थोड़ी सी बस लैंडिंग अच्छी वाली हो जाती है तो दिल कभी कभार खुश हो जाता है और आज भी बढ़िया लैंडिंग के साथ मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। अरे भाई भाई भाई, माल ही माल माल ही माल यहाँ पर आती। मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, आप लोग देख पा रहे हो। एक्सपी की बरसात होती हुई, इससे फास्टेस्ट एक्सपी फार्म मैंने अभी तक नहीं देखा है। मतलब कुछ फार्म होते हैं इससे भी फास्ट, बट उसमें मारना पड़ता है स्वॉर्ड से। ये फुली एफ़ के है, देख रहे हो? अरे बस कर भाई, खत्म ही नहीं हो रही एक्सपी कलेक्टिव हो जा रही है 120 पार हो गया अपने आप ही। ठीक है यार, मैं अपना काम स्टार्ट करता हूँ। तो मुझे बनाना था ड्रॉपर। ड्रॉपर मुझे कुछ इस हिसाब से बनाना है कि ये वाली जो मेन चेस्ट है ना, देखो फार्म से सारा सामान आ रहा है इस चेस्ट में, इस चेस्ट से सामान जा रहा है इस वाली में, और इससे जा रहा है इनमें। तो मेन चेस्ट है ये तीन। तो तीन होपर मैं लगाऊँगा इसके नीचे, तीन होपर लगाऊँगा इन तीन के नीचे, और ये सारा सामान फेंकेंगे एकदम ग्राउंड पे, ठीक है ना? बट मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि आखिर इस चेस्ट के नीचे मैं ड्रॉपर लगाऊँगा कहाँ से, मुझे उसके लिए नीचे जाना पड़ेगा। ओके तो मैंने थोड़े बहुत ऑब्जर्वर स्कार्फ कर लिए हैं, यहाँ से मैं थोड़ी बहुत स्कार्फ फोल्डिंग भी ले लेता हूँ क्योंकि इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है। प्लस रेड स्टोन डस्ट मैं लास्ट टाइम ले जाना पता नहीं कैसे भूल गया, बट हाँ इस बारी मैंने कलेक्ट कर लिया है। और अभी मुझे चाहिए होगा थोड़ा सा स्टोन ब्रिक्स, तो चलते हैं सीधा अपने फार्म पे, जहां पे भाई अनलिमिटेड स्टोन हमें मिल जाता है। और आराम से आराम से लेट्स गो. ठीक है, मैं मस्त लैंड कर चुका हूँ, बट स्टोन मेरे को यहाँ पे नीचे मिलने वाला है। आ, यार ये आयरन गोलेम यहाँ पर नीचे कैसे गिर रहे हैं? मेरा आयरन फार्म खराब हो गया क्या? पता नहीं कुछ तो, लेकिन उसके साथ गलत सीन चल रहा है। ओ वेट, इसके अंदर तो रेल भरी हुई थी, इस वाले में इसके अंदर जगह है, यहाँ से स्टोन ले लेता हूँ मैं। ओके शायद से इतना बहुत होगा, जल्दी से इसे तोड़ते हैं और फटाफट से चलते हैं पोर्टल में। ओ आराम से। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल मैं आ चुका हूँ वापस से नेदर रूफ पे। इस बारी मुझे एंडर पर्ल की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, बट हाँ एक छोटी सी प्रॉब्लम होगी जिसके लिए मुझे वापस जाना होगा उस वर्ल्ड में जिस जगह पे मैं वो फार्म बनाना चाह रहा हूँ। मीन्स जिस जगह पे मुझे वो मशीन बनानी है ना, मुझे वहीं पर पोर्टल बनाना होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूं कि जो मेरी माइन कार्ट है वो यहां पर एग्जिट करे, सारा का सारा सामान इस जगह पर आए, तो मुझे इसी जगह पर अपना पोर्टल बनाना है और उसे नेदर से लिंक करना है। खैर ये काफी ज्यादा दूर का डिस्टेंस है, तो सीधी सी बात है एक दूसरा ही पोर्टल बनने वाला है यहाँ पे। ये पोर्टल का साइज थोड़ा बहुत बड़ा रखने वाला हूं, तो मुझे कुछ एक्स्ट्रा ऑब्सीडियन भी लेकर आने होंगे। फाइनली पोर्टल बन चुका है, मैंने काफी ज्यादा डिफरेंट शेप का पोर्टल बनाया है, बट हाँ ये मेरे लिए वर्किंग है। लेट्स गो इसको स्टार्ट करते हैं।
अब अपना मेरे को वापस से जाना होगा नेदर में। ये एक दूसरा पोर्टल बनने वाला है जो कि कहीं पर भी स्टार्ट हो जाएगा, मुझे अच्छे से मालूम था। अब मुझे यहाँ के कोऑर्डिनेट्स नोट करने हैं, माइनस टू सेवेंटी सिक्स और सेवनटीन। लेट्स गो, वापस चलते हैं। जल्दी से भी मैं वापस चलता हूँ इस वाले पोर्टल में। मुझे मालूम है आपके लिए काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग हो रहा होगा अगर आपने आज से पहले कभी पोर्टल लिंकिंग नहीं करी है, बट हाँ इसके बाद समझ आ जाएगा मैं करना क्या चाह रहा हूँ। तो मैं वापस आ चुका हूँ नेदर रूफ पे। तो भी मैंने अपना पुराना वाला पोर्टल तोड़ के उसके सारे ऑब्सीडियन कलेक्ट कर लिए हैं। अब मुझे एक नया पोर्टल बनाना है जो कि मेरे को बनाना पड़ेगा उसी कोऑर्डिनेट्स पे जहां पर वो नीचे नया वाला पोर्टल बना था, यानी माइनस टू सेवेंटी सिक्स और एटीन। तो ये हो गया माइनस टू सेवेंटी सिक्स, तो चलो हाइट है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मुझे जाना है एटीन की तरफ, और वो भी प्लस वाला एटीन। तो फटाफट से इस डायरेक्शन में मूव करते हैं। ये हो गया one two three four five six seven eight nine. Okay let's go. यहाँ पर बनने वाला है, ये माइनस थ्री है, ये माइनस टू, एग्जैक्ट यहीं पर मुझे वो पोर्टल बनाना है। वन टू थ्री हो गया, एक यहाँ पर, फिर वन टू थ्री, फिर उसके बाद नीचे, फिर उसके बाद वापस से ऊपर, और इसके साथ फाइनल पोर्टल भी बन चुका है जो कि मस्त है। अब चलकर देखते हैं क्या ये उस पोर्टल से कनेक्ट हुआ या नहीं जो हमने अपने ओपन वर्ल्ड में बनाया था फार्म के लिए। लेट्स गो. अपनी कैलकुलेशन पूरी करेक्ट थी है ना एंडरमैन, बिल्कुल सही था ना? ओके, ये पोर्टल मस्त बन चुका है। अभी अगर इस पोर्टल में मैं जाता हूँ तो मैं सीधा रूफ पे पहुंचने वाला हूँ नेदर की। ट्राई करके देख लेते हैं एक बारी। और हटो, और हट जा, मारूंगा नहीं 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 नहीं, मैं कैसे आऊंगा? मुझे ये वाला पोर्टल तोड़ना जो पड़ेगा ना पहले। तो चलो अभी इस वाले पोर्टल को तोड़ देते हैं, अदरवाइज मैं जब भी वहां से आऊंगा तो मैं इधर आ जाऊंगा, फिर मेरे को छत पे जाना पड़ेगा। Finally guys portal linking complete होगी, मुझे काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। और इसी के साथ मैं वापस आ चुका हूँ नेदर रूफ पे। मेरे पास एरिया एंडर पर्ल, जल्दी से इसको यहाँ पे मारते हैं और ये मैं आ चुका हूँ बाहर। और ये है अपना वो पोर्टल, इसके थ्रू मैं जाऊंगा तो सीधा फार्म में निकलूंगा। तो अगर अभी हम चेक करें तो ये है साउथ डायरेक्शन, मीन्स ये है ईस्ट, ये है वेस्ट, ये है नॉर्थ, ये है साउथ। हमारा जो फार्म है वो साउथ डायरेक्शन में ही है, यानी मुझे अपनी रेल जो कि मैंने रखी थी येलो में, हाँ इसके अंदर है। लेट्स गो, इसको मैं रखता हूँ यहाँ पर साइड में, इसमें से निकाल लेते हैं। पावर्ड वाली लगाऊंगा आ, क्योंकि अपने पास इन्फाइनाइट है और इन्फाइनाइट रेडस्टोन टॉर्च भी है, मतलब इन्फाइनाइट तो नहीं है बट बहुत सारी है। तो यहाँ पर मैं ये लगाने वाला हूँ। तो मैं दो ट्रैक बनाता हूँ, एक आने के लिए, मतलब एक मेरे ट्रैवल करने के लिए भी हो जाएगा, या फिर हम लोग एक बार में दो दो माइन कार्ट चला सकते हैं, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो यहाँ से मैं लगाना स्टार्ट करता हूँ क्योंकि वो कुछ इस तरीके से आएगी और घूम के उस वर्ल्ड में जाएगी। वैसे ज़रूरी नहीं है घूम कर जाए। आ, एक काम करते हैं, पहले बनाते, फिर मेरे दिमाग में ना दो तीन चीज़ें वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। फिलहाल ये देखो, मेरे पास ना दो ऑप्शन है इसे बनाने के। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊँ तो मैं चाहूँ तो इसको इस टाइप से भी बना सकता हूँ कि मैं दोनों को एक साथ ले जाऊँ, बट इसमें प्रॉब्लम यह है कि मुझे इसे पावर देने के लिए एक टॉर्च इधर रखनी है, एक टॉर्च इधर रखनी है। इससे बेस्ट ये रहेगा कि मैं इसको कुछ इस टाइप से बना दूँ, एक कॉमन टॉर्च सेट हो जाएगी, मतलब गैप देके one two three four five six seven eight. अभी क्या है मैं बीच में रखूंगा और ये देखो दोनों टॉर्च कैसे मस्त हो गई है ना, ये काफ़ी ज़्यादा सही है। अभी इसको फटाफट से लगाते हुए चलते हैं पूरा आगे तक, जहाँ पर अपना फार्म है। साउथ ही जा रहा हूँ ना, पता चला गलत चले जाऊँ। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली मैंने ऑलमोस्ट पावर ड्रिल का सारा काम कंप्लीट कर दिया है। काफ़ी ज़्यादा बीच में कंफ्यूजन हुई थी क्योंकि मैं अपने फार्म को ढूंढ ही नहीं पा रहा था, बट हाँ फाइनली मैंने इन दोनों रेल को यहाँ पर, ये वाली जो है ये फार्म की साइड से आ रही है और ये वाली जो है ये अपने बगल से, मतलब ये अपने पोर्टल से आ रही है, और फार्म के अपने कोऑर्डिनेट्स मैंने पहले निकाले हैं, उसके बाद ही मैं यहाँ पर पहुँच पाया हूँ। वरना जो कन्फ्यूजन बीच में हो गई थी ना मेरे को कि भाई मेरे को जाना काम, अ, अ, वैसे हाँ यहाँ पर लगे हैं, वेट, मेरा जो येलो वाला शलकर बॉक्स है वो मैंने वहीं पर रख दिया, और उसमें जो रेल थी ना, नॉर्मल रेल मुझे यहाँ पर लगानी पड़ेगी क्योंकि पावर ड्रिल कभी भी टर्न नहीं होती है, तो थोड़ा सा दिक्कत आने वाला है। फिलहाल ये देखो, ये है फार्म पे ऊपर जाने का रास्ता। मैं यहाँ पर स्काफ फोल्डिंग लगाऊंगा और उसके बाद एक पहले ना भी ये वाले काम को यहीं पर स्टॉप करते हैं। और अभी हाँ, सबसे बड़ी चीज़, मुझे बीच बीच में इस रेड स्टोन को भी लगाते हुए जाना है। खैर ये काम इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है, वो मैं माइन कार्ट पे बैठ के जाऊँगा ना तभी लगाता हुआ चले जाऊंगा, बहुत जल्दी हो जाएगा सब कुछ। फिलहाल अभी जल्दी से चलते हैं ऊपर, एक नॉर्मल सा बिल्ड बनाते हैं जिससे सारा का सारा सामान यहाँ पर नीचे गिरने वाला है इस फार्म का। तो उस बिल्ड को बनाने के लिए मुझे, अ, इस वाले वेट स्काफ फोल्डिंग इसका ओके है, स्काफ फोल्डिंग है, अच्छी बात है जो कि सबसे ज़्यादा अपने लिए। तो जल्दी से भी यहाँ पर स्काफ फोल्डिंग लगाता हूँ मैं सीधा ऊपर के लिए। ठीक है गाइस, तो फाइनली मैं यहाँ पर पहुंच चुका हूँ। थोड़ा सा नीचे चलते हैं, मैं मजे मजे में कुछ ज़्यादा ऊपर आ गया हूँ। इसके ऊपर की सारी स्काफ फोल्डिंग तोड़ के मैं वापस से कलेक्ट कर लेता हूँ। अबे नीचे मत गिरो, यहाँ पर अभी ज़्यादा यूज़ है मेरे को। हाँ ठीक है, यहाँ से आगे का रास्ता बढ़ाते हैं। ठीक है, तो अपना काम काफी ज्यादा सिंपल था। मुझे ये जो सामान है जो चेस्ट में आ रहा है, इस चेस्ट से निकाल के एक हॉपर में डालना है। वेट, हॉपर सब कुछ उसमें है, इसको यहाँ पर निकाल के मैं इधर रख देता हूँ आराम से। आ, इसमें से कुछ स्टोन पिक्स निकाल लेते हैं बिल्डिंग के लिए जो कि यूज होंगे, और थोड़े बहुत हॉपर निकाल लेता हूँ। पहले ना एक छोटा सा प्लेटफॉर्म बना लेते हैं क्योंकि स्काफोल्डिंग का कुछ पता नहीं है, गलती से एक हाथ पड़ गया ना ये पूरी टूट जाएगी और मैं नीचे जाके मर जाऊंगा गिर के। एक बार एक ड्रॉपर प्लेस करके देखता हूँ, ये मेरी तरफ ही फेस कर रहा है, ठीक है, यानी जिस तरफ फेस करेगा सामान उसी तरफ ड्रॉप करेगा। एक्चुअली पहले एक हॉपर लगेगा, हॉपर के नीचे ड्रॉपर लगने वाला है। ड्रॉपर ड्रॉपर ड्रॉपर, यार एक प्रॉब्लम होगी, मैं इसके नीचे कुछ नहीं लगा पाऊंगा। मुझे नीचे लगाने के लिए यहाँ से होते हुए आना पड़ेगा। तो एक ब्लॉक यहाँ, एक ब्लॉक यहाँ, एक ब्लॉक यहाँ, एक ब्लॉक यहाँ, बस ठीक है, अब अपना काम हो जाएगा। भाई इतनी ऊंचाई पे काम करना ना, मतलब बुर्ज खलीफा की बिल्डिंग में जैसे बना रहा हूँ इतनी ऊंचाइयों पे चढ़ के, बट ठीक है जो भी है मस्त बनने वाला है अभी। तो इस वाली चेस्ट का सामान अब सारा इस ड्रॉपर में आना शुरू हो गया होगा, एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ, रोटन फ्लेश आना शुरू हो गया है। इस वाली चेस्ट से भी सामान चाहिए हमें, तो दूसरा ऊपर मैं यहाँ पे लगा देता हूँ और सेम टू सेम इस पे भी यही चीज मेरे को प्लेस करनी है, बट हाँ मेरे को क्राउच करके प्लेस करनी होगी अब, ठीक है। सेम टू सेम मुझे इस वाली चेस्ट का भी सामान यहाँ से बाहर निकालना है, तो तीसरा वाला यहाँ लगा देते हैं। सेम टू सेम इस वाली चेस्ट का भी सामान मुझे चाहिए, तो तीसरा वाला जो ड्रॉपर है वो मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पे लगाऊं और होपर प्लेस करने के लिए ऊपर चढ़ के यहाँ पे ऐसे प्लेस कर दूँ। और नहीं, यहाँ क्यों, गलत प्लेस कर दिया हाँ मैंने गलत प्लेस कर दिया। ड्रॉपर यहाँ पे लगेगा और होपर यहाँ पे लगेगा। अभी एकदम परफेक्ट है। ये ड्रॉप करेगा सामान सामने फेंक के। ओके गाइस तो ये मैंने अपोजिट साइड पे भी सेम टू सेम ऐसा ही बना दिया है और जो एक्स्ट्रा ब्लॉक्स लगाए थे वो भी तोड़ दिए हैं। अब मुझे यूज़ करना है इन रेड स्टोन डस्ट का प्लस ये जो मैं ऑब्जर्वर्स बनाकर लाया था इनका। इससे मैं कॉन्टिन्यूसली यहाँ पर करंट दे पाऊँगा हर दो सेकंड में, जिससे ऑब्जर्वर सिर्फ़ मतलब ये जो ड्रॉपर है, ये सामान गिराते ही रहेंगे, बिल्कुल भी ये रुकने नहीं वाले। तो मुझे इसको बनाने के लिए एक यहाँ पे रखना है एंड एक इसके अपोजिट डायरेक्शन में रखना होगा। वेट यार, मेरे को फिर से एक तो डर इतना लग रहा है ना, कल को हल्का सा पैर फिसला, सीधा मैं नीचे जाके गिरूँगा मतलब ब्रेक भी नहीं लगनी। ठीक है तो रेड स्टोन डस्ट लेते हैं, इसको मैं यहाँ क्यों लेकर जा रहा हूँ, इसको मुझे यहाँ से घुमा के लाके इससे जोड़ना है, बट शायद इतनी दूर करंट आ तो जाएगा, लेकिन एक प्रॉब्लम है, थोड़ा सा मेरे को घुमा के लाना पड़ेगा। कुछ इस टाइप से, ताकि करंट जो है वो ड्रॉपर तक पहुँचे। अब इसको तोड़ता हूँ और यहाँ से ये लगा देता हूँ। Let's go, please हो जा। ओके, अब ये देखो इसने सारा सामान नीचे गिराना स्टार्ट कर दिया। ये कुछ इसी तरीके से सामान नीचे फेंकते रहेगा। नीचे मैं एक बहुत बड़ा कलेक्टर बनाने वाला हूँ जो ये सारा सामान कलेक्ट करेगा। बट सामान गिरने के साथ साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम भी है, और वो प्रॉब्लम ये है कि वाला ड्रॉपर मैंने गलत बना दिया थोड़ा सा। क्या है कि मुझे रेड स्टोन वाले करंट के लिए ज्यादा झमेला नहीं पालना पड़ेगा, ये डायरेक्ट यहाँ से जाएगा। लेट्स गो. अभी जितना सामान है सारा यहाँ से ड्रॉप होके नीचे जाने वाला है। बस मुझे ये एक्स्ट्रा ब्लॉक्स तोड़ने होंगे और नीचे चल के मुझे कलेक्टर बनाना है। ये पता नहीं काफी ज्यादा अमेजिंग आइडिया है, अजीब आइडिया है, देखने में काफी ज्यादा मस्त लगेगा सारा सामान नीचे जाता हुआ। इसको तोड़ देता हूँ। अब ये जो है लाइफ टाइम ऐसी चलता रहेगा, इसको चलते रहने देते हैं। अब चलते हैं यहाँ से एक बारी ऊपर, क्योंकि आगे का काम करने के लिए मुझे ऊपर जाना पड़ेगा। थोड़ी बहुत चीजें तोड़ के कलेक्ट करनी है, चेस्ट वगैरह ये मेरे काम आने वाली है सारी। फिलहाल अभी मेरे पास ये ग्रीन वाला शलकर बॉक्स है जो कि खाली था। एक्स्ट्रा सामान जितना भी है ना यहाँ से जो मेरे को तोड़ के मिलने वाला है, ये वाला सारा मैं इसी शलकर बॉक्स में रखता चले जाऊंगा। ओके गाइस, तो इन सबको तोड़ के मुझे कुछ ड्राइड कैल्प ब्लॉक मिले हैं, हॉपर्स मिले हैं, ब्लास्ट फर्नेस वगैरह मिल चुके हैं। ओके गाइस, तो भी फिलहाल मैंने ये सब तोड़ के कलेक्ट कर लिया है। जल्दी से चलते हैं यहाँ से नीचे। और भाई गेम की क्या बैंड बज रही है इधर, इतने ज्यादा मॉब स्पॉन हो रहे हैं। ओ वेट वेट वेट, फटाफट से इसे तोड़ते मुझे नीचे जाना पड़ेगा। आई होप मुझे ज्यादा डैमेज ना दे। प्लीज प्लीज प्लीज, बहुत ज्यादा डैमेज दिया इसने उतरते उतरते मुझे। और ये देखो भाई, तभी मैं कहूँ मेरी गेम की बैंड बच क्यों रही है, इतना सारा सामान गिर रहा है भाई, क्या हो रहा है ये? हेलो। ओके, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर ना कुछ ब्लॉक्स लगा देता हूँ। इसके ऊपर मैं रखने वाला हूँ ढेर सारी चेस्ट, लाइन से रखेंगे एकदम तमीज में, one two three four five six. अरे यार सामान कलेक्ट होना शुरू हो गया। ठीक है ठीक है ठीक है, डन। हम लोग बहुत अच्छा कुछ बिल्ड करने वाले हैं आज, सच्ची में मुझे बहुत ज्यादा मजा आ रहा है इसे बनाने में। लेट्स गो. ये हो चुका है। अब बस मुझे ना इसके पीछे हॉपर लगाने हैं। एक लगेगा यहाँ पे, दूसरा लगाते हैं यहाँ पे, तीसरा यहाँ पे, चौथा यहाँ पे, पांचवा यहाँ पे। अब मुझे इसके पीछे एक हॉपर लगाना है, इसके भी पीछे एक लगाना है, और मुझे सारे होपर ना आपस में कनेक्ट करने पड़ेंगे यार। वेट यार, पहले ना होपर ही लेकर आ जाते हैं बहुत सारे। आयरन और वुड से बनेंगे, मेरे पास कमी है नहीं इन सब चीज़ों की, तो जल्दी से रॉकेट मारते हैं और लेकर आते हैं। तो गाइस अभी ना मैंने ढेर सारे होपर लाकर यहाँ पर लगा दिए हैं, बट ना मुझे इस बिल्ड में कुछ यही अजीब लगा कि यार इतने सारे होपर्स लगाने पड़ गए। वैसे देखो आयरन फार्म है तो कोई दिक्कत नहीं, बट हाँ फिर भी मैं चाहता इसे किसी अच्छे तरीके से बना सकता जिसमें इतने होपर यूज नहीं होते। बट जो भी है, अभी ये देखने में कुछ अलग सा लगेगा, कुछ यूनिक लगेगा भाई, पता नहीं ऐसा क्या है जो इतने सारे होपर्स इसमें लगाए जा रहे हैं। मतलब इतना बड़ा कलेक्टिंग सिस्टम बना दिया भाई। लेट्स गो.
अभी कोई भी सामान ज़मीन पे नहीं गिरने वाला, सब कुछ चेस्ट में आके गिरेगा। एक बारी मैं चेक कर लेता हूँ। खैर ये तो पहले का गिरा हुआ है, इसका मैं कुछ नहीं कर सकता। यहाँ पर अभी इसे मैं तोड़ देता हूँ। ये सारा का सारा मुझे नीचे का तोड़ना होगा। ठीक है, अब मैं आपको समझाता हूँ यहाँ पर आखिर होने क्या वाला है। मतलब जो माइन कार्ट है वो यहाँ से चल के आएगी, फिर इसके नीचे से होती हुई जाएगी, ताकि सब में से जितना भी सामान कलेक्ट हो पाए एक बार में वो सारा कलेक्ट होए, फिर वो घूम के आगे जाने वाली है। सब हो चुका है। अब बस ना मुझे यहाँ पर एक टेस्ट रन करना है कि ये सब कुछ एकदम सही से काम कर पा रही है या फिर नहीं। आ, ये सब कुछ हो गया, यहाँ पर भी हो गया। अब बस मुझे बीच में रेड स्टोन टॉर्च लगा देनी है। एक बार ट्राई करते हैं। वन, यहाँ पर हो गई, यहाँ पर एक लग जाएगी तो सब कुछ एकदम डन हो जाएगा। एक उस साइड पे लगनी है क्योंकि मैंने, ओ वेट, इधर तो मैंने जोड़े भी नहीं। लेट्स गो, ये हो गया। अब सब कुछ ओके है। मुझे इसके ऊपर एक टेस्ट रन करवाना चाहिए इस हॉपर वाली का। इसको घुमा के देखते हैं। ये यहाँ पर गई, इसके साथ ही घूम के अब स्पीड में यहाँ से चले जाएगी। यानी ऑलमोस्ट सब कुछ डन है। अब बस एक छोटा सा ना टेस्ट करके देखते हैं। मींस अगर एक माइन कार्ट विद हॉपर यहाँ से आती है तो वो किस तरीके से जाएगी। देखो पहले यहाँ से सामान कलेक्ट करती हुई गई, फिर उसके बाद यहाँ से घूम के आएगी और एक बार चेक करो उसमें सामान कलेक्ट, ओके देखो उसमें सामान कलेक्ट हो रखा था, वो पूरा चले जाएगी उस जगह पे। यानी ये सब कुछ एकदम वर्क कर रहा है। अब बस मुझे आगे जाके काम करना है, यहाँ का सारा काम डन हो गया। चलो भाई चलो, सब ओके है यहाँ पर और मुझे कुछ नहीं करना। लेट्स गो. फाइनली मैं यहाँ पर आ चुका हूँ, मस्त ब्रेक भी लगा दिया है। अब मुझे यहाँ पर एक स्टॉप बनाना है जिससे सारा सामान माइन कार्ट यहाँ पे लाकर ड्रॉप करे। एक नॉर्मल वाली रेल लगा देता हूँ जिससे उनमें ब्रेक लग जाए। तो चलो गाइस, अभी फिलहाल मैं थोड़ी सी और चेस्ट और होपर लेकर आ चुका हूँ, क्योंकि यहाँ पर मैं एक स्टेशन बनाने वाला हूँ ताकि जो माइन कार्ट है वो यहाँ पर आकर अपना सारा सामान रखे, फिर दूसरी माइन कार्ट इसे हमारे वर्ल्ड में ले जाए। तो मैं यहाँ पर एक छोटा सा स्टेशन नहीं भी बनाएंगे, डायरेक्ट ले जाएंगे तो भी ठीक है, बट एक स्टेशन बना देंगे तो थोड़ा सा और ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा और मस्त लगेगा। फिलहाल हाँ, उसको बनाने के लिए मुझे यहाँ पर ना हॉपर्स रखने होंगे, बट उससे पहले मुझे नॉर्मल वैसे तो सिंपल मैं बताऊँ तो मुझे चेस्ट रखनी है। हाँ, ये सब रखने की ज़रूरत नहीं है, बट उन चेस्ट से भी सामान कलेक्ट होना चाहिए। तो चेस्ट, ये चेस्ट से सामान कलेक्ट होगा, इससे दूसरी माइन, हाँ ठीक है, अभी एकदम ओके है। ये बहुत कंफ्यूज हो रहा हूँ मैं और आप लोग को भी थोड़ा बहुत कंफ्यूज कर दे रहा हूँ मैं खाली पीली। ठीक है, बट हाँ, अभी मैंने एक सही बनाया। डन डना डन डन, सब कुछ मेरे हिसाब से एकदम ओके। अभी मेरे को कोई दिक्कत नहीं आने वाली किसी भी चीज़ में। यार ये बिल्ड मेरे को लग रहा था सिंपल सा है, बट इसमें थोड़ा बहुत तो झमेला है, मतलब मज़ेदार वाला झमेला है। अभी माइन कार्ट यहाँ से घूम के आएगी, सारा सामान इन चेस्ट में डाल के यहाँ से निकल लेगी। मुझे ये वाली चेस्ट यहाँ से हटा देनी चाहिए अभी। ओके, सारी माइन कार्ट घूम के वापस आ गई हैं और अभी टक्कर पड़ गई ऊपर और फिर से टेढ़ी मेढ़ी चलेगी कुछ कुछ। जा तू भी जाना, तू क्यों रुक गई? मुझे इसे एक बार ना ठीक करना पड़ेगा उतर के सबको। वैसे यहाँ शायद से ना इतनी दूर का एरिया लोड नहीं हो रहा होगा, ये एक बहुत बड़ी मिस्टेक है इस बिल्ड की। तो या तो मुझे इसे सर्वर वर्ल्ड बनाना पड़ेगा या फिर मुझे खुद भी बैठ एक माइन कार्ट में बैठ के इनके साथ घूमना पड़ेगा ताकि सारा एरिया रेंडर हो पाए। सिंगल प्लेयर की यही प्रॉब्लम है, कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिल्ड इसमें सपोर्ट नहीं करते हैं। मीन्स जो लोग बड़े बड़े बिल्ड बनाते हैं शायद वो लोग मेरी बात को समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अब जो माइन कार्ट आएगी वो यूं घूम के वापस से पोर्टल में, सब एकदम डन है। आ, बस एक ट्राई कर लेते हैं एक माइन कार्ट को भेज के, सिर्फ माइन, मैं, मैं खुद चले जाता हूँ आराम से बैठ के। मान लो मैं इस पे से गया और मेरे को डैमेज ना मिले बस प्लीज़।
नहीं, ओह, मैं तो चेस्ट के अंदर चला गया। वाह कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। खैर, अभी स्पीड आपको एक कम इसलिए लग रही है क्योंकि अभी तक इसे मैंने कहीं पर भी रेड स्टोन टच नहीं करा है। ये एक नेचुरल फोर्स पे चल रही है अभी, जो कि शायद मेरे फोर्स से लगा था। और अब आ जाएगी इसमें स्पीड। वो, ओ अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, कोई कोई गड़बड़ नहीं है। मैं कहूँ ये क्या हो गया? तो अभी सीन ये हुआ कि मैं टेलीपोर्ट नहीं हुआ, मेरी माइंड कार्ड टेलीपोर्ट हो रही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। लेट्स गो, मैं वापस से नेदर में आ गया हूँ। अब एक माइंड कार्ड को मैं भेजता हूँ इस ट्रैक से, ये भी गई। अब दूसरी को भेजता हूँ इस ट्रैक से, देखते हैं क्या होने वाला है। लेट्स गो. वैसे तो मुझे घुमा के वापस लानी है, तो एक आइडिया लग जाएगा क्या हो रहा है। मान लो मैं यहाँ पर आया और ओ नाइस, ये दोनों माइन कार्ट एकदम सही आई है। ये देखो इधर आके गिरी, एक दूसरी उधर आके गिरी है, मतलब ठीक है। तो अब मुझे बनाना है एक ऑटो सॉर्टर सिस्टम, जो कि काफी ज्यादा इजी है। बस मुझे उसके लिए कॉम्परेटर्स चाहिए होंगे और थोड़ा बहुत हॉपर चाहिए, ऑब्जर्वर चाहिए। बट हाँ, अपनी कई वीडियो में मैंने आपको ऑलरेडी बना के दिखाया हुआ है, तो मैं आपको बोर नहीं करना चाहूंगा। जल्दी से चल के बनाते हैं बिना बातें करते हुए। ऑलमोस्ट सब कुछ हो गया है। मुझे नीचे दो रिपीटर लगाने हैं, यहाँ पे स्टोन ब्रिक्स, और ऊपर मुझे लगाना है ढेर सारा stone dust. Okay done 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 done. अब मुझे कुछ नहीं करना, ये एक छोटा सा ऑटो सॉर्टर बन गया है। मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये है वो एरिया जहाँ पे से अपनी माइन कार्ट जाएगी हॉपर वाली, ताकि वो सामान इसके अंदर ड्रॉप करे। फिर उसके बाद ये सामान कलेक्ट करेगा एंड इसके अंदर डालेगा, फिर ये स्मेल्ट करके उसे भेजेगा नीचे। अब इसके अंदर मुझे ना एक जो रीनेम करके मैं लाया था मुझे यहाँ पर रखना है, सेम टू सेम मुझे यहाँ पर भी रखना है। ये इनके अंदर एंटर नहीं हो रहा। अब मुझे इस वाले एरिया में डालना है रोटन फ्लैश, जितना मैं डाल सकता हूँ। ओ वेट, ये कैरी क्यों नहीं कर रहा? आ, ये यहाँ से घूम के गया और नीचे घूम के इसे रोटन फ्लैश को इसमें आना चाहिए। शायद मैंने कुछ मिस्टेक करी क्या? थर्टी फोर यहाँ पर अगर डालूँ मैं, ओ इसमें क्या दिक्कत है? पता नहीं, शायद से ये थोड़ी देर बाद जाके अटकेगा, इसमें कुछ रुक जाते हैं और बाकी अभी मेरी चेस्ट में आने लग गए होंगे सबसे नीचे वाली। जब ये वाली फिल हो जाएगी तो उसके बाद उसमें आएंगे, जो कि बिल्कुल सही बना है। इसमें रोटन फ्लैश डाल देते हैं ताकि उस एरिया से जितना रोटन फ्लैश आएगा वो सारा यहाँ रुक जाएगा। और इसके अंदर मैं डालने वाला हूँ गोल्डन नगेट्स। मेरे पास है नहीं, मेरे को लेकर आने पड़ेंगे यार। खैर ऑलमोस्ट ये भी बन चुका है। इसके बाद बस मुझे यहाँ पर एक ऑटो स्मेल्टर बनाना है और एक इन्फाइनाइट रिसोर्स बनाना है। और भैंस की एक, एक सेकेंड, मैं समझ गया, कुछ तो यहाँ पे गलत चल रहा है भाई। ये ये क्या हो रहा है हमारे कासल में? इसकी भैंस की टांग, ये ट्रेडर पिटेगा, ट्रेडर पिटेगा, उसको लटका रखा इधर। तू भैंस के नीचे कौन देख रहा है? इधर ही हो। ओ तेरी, तू मार ले, मैं तेरे भाई को बचा रहा हूँ, तू मेरे को मार रहा, तू निकल, तू भी निकल, वो नहीं मरना चाहिए बस। हाँ अभी मैंने इसको बचा लिया, बेचारे को फांसी पे लटका रखा था यार, मैंने इसे बचाया, कितना अच्छा लग रहा है। आजा तू आज से मेरा दोस्त है, चल मेरे घर चल। <laughs> इसको कितनी बुरी तरह लटका रखा था मैंने, ऐसे सच्ची में MINECRAFT में पहले कभी नहीं देखा। खैर ठीक है, इसकी हमने जान बचाई है, इसको लेकर आते हैं। तू आज से हमारा छोटा चेला, तू यहीं बंदे रहेगा, ठीक है।
डीस्पॉन तो नहीं होगा ना ये? पता नहीं, शायद ये थोड़ा रेयर मॉब है, ना हो डीस्पॉन। मैं करने क्या आ रहा था, मैं अंदर आ, मैं अंदर क्या लेने जा रहा था? वेट, मैं ऑटो सोर्टर बना रहा था, ऑटो सोर्टर में कमी पड़ी थी। या गोल्ड की, गोल्ड की, मुझे गोल्ड नगेट्स चाहिए होंगे अभी। यार एक ना बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, मुझे बिल्कुल भी गोल्डन नगेट्स नहीं मिले अपने इस कासल में। इतनी बड़ी बिल्डिंग है, इसमें गोल्ड नगेट्स थे ही नहीं, क्योंकि इसके अंदर पूरे के पूरे गोल्ड ब्लॉक थे, वो भी चालीस मैं लेकर आ चुका हूँ। इससे गोल्डन नगेट्स बन जाएँगे। बट सर क्राफ्टिंग टेबल यहाँ पर रखते हैं, इसको इसके अंदर डालता हूँ। ये मिल गए इंगेट्स, और इतने क्यों बना लिए मैंने? ओके तो मैं वापस से आ चुका हूँ अपने ऑर्डर सॉर्टर पे, और मुझे इसके अंदर अभी गोल्डन नगेट डाल के टेस्ट करना था। आ, ये डाल दिया, अभी ये जाना स्टार्ट हो गया। ये भी एक लिमिट पे 41 पे आके रुक जाएगा। अब इसके बाद जितना भी रोटन फ्लैश मैं इसके अंदर डालूंगा, वेट हाँ ये मैंने इसके अंदर रोटन फ्लैश डाला, ये इस वाली चेस्ट में नहीं जाएगा, मतलब ये इधर नहीं जाने वाला ना इसके अंदर जाएगा, ये सीधा इस वाली चेस्ट में ही जाएगा, यानी ये सोर्ट हो गया है। अब मुझे इसके बाद ऐसा करना है कि जितने भी गोल्डन स्वॉर्ड्स है वो जाएंगी आगे, और यहां पर मैं बनाने वाला हूं एक ऑटो स्मेल्टर, और उस ऑटो स्मेल्टर के ऊपर मैं बनाऊंगा एक इनफाइनाइट फ्यूल सोर्स। बस अपना काम खत्म। अब जल्दी से एक ऑटो स्मेल्टर बनाते हैं, बट हाँ उससे पहले होपर चाहिए मुझे, देन मुझे बहुत सारे फर्नेस बनाकर लाने होंगे। ओके गाइस, तो अभी फिलहाल मैंने बहुत कुछ बना लिया है, जिसको देख के शायद से आप लोग थोड़ा बहुत कंफ्यूज होने वाले हो कि ये माइन कार्ट इधर उधर क्यों ऐसे चल रही है। वेट मैं आपको बताता हूँ, स्टार्टिंग से बताता हूँ। मान लो कि जो अपना गोल्ड फार्म है उससे हमें सिर्फ और सिर्फ गोल्ड चाहिए, बट उस फार्म से हमें गोल्डन स्वॉर्ड्स भी मिलने वाली है, प्लस गोल्डन नगेट्स भी मिलने वाले हैं, और रॉटन फ्लैश भी मिलने वाला है। अब रॉटन फ्लैश तो टोटली वेस्ट है, तो उसको हम लोग सेपरेट करके फेंक देंगे, लेकिन ये बात माइन कार्ट इन हॉपर्स को, इन चेस्ट को थोड़ी पता कि कौन सी चीज़ रोटन फ्लैश है, ये तो वो भी इकट्ठा करना शुरू कर देंगे। तो उसको सेपरेट करने के लिए मैंने ये सॉर्टर बनाया। अब रोटन फ्लैश जब भी आएगा वो सिर्फ हमें इस वाली चेस्ट में मिलेगा। मैं चाहूँ तो नीचे एक डिस्पेंसर लगा के या लावा लगा के नीचे फेंक दूँ उसे, क्योंकि वो टोटली वेस्ट है। अब वो इन काम की चेस्ट में नहीं जाएगा, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ गोल्डन नगेट्स आने वाला है, ठीक है ना। तो अगर मुझे गोल्ड चाहिए तो मुझे छाटना नहीं पड़ेगा, मैं डायरेक्ट इसमें से आके उठा के उसे ले लूंगा। अब बात आती है गोल्ड स्वॉर्ड की। गोल्डन स्वॉर्ड जो है वो उसको ना मतलब सेपरेट नहीं किया जा सकता, वो एक ऐसी चीज़ है वो सोर्ट नहीं होती, क्योंकि आपने देखा होगा वो हम लोग एक एक स्पॉट पे मीन्स एक स्लॉट पे सिर्फ और सिर्फ एक ही स्वॉर्ड रख पाते हैं। तो स्वॉर्ड वगैरह ऐसी बहुत सी आइटम होती है जिसका हम लोग स्टैक नहीं बना पाते, तो समझ लो कुछ इसी टाइप का सीन है। तो अपनी जो माइन कार्ट है वो कुछ इसी तरीके से यहाँ पर आएगी, माइन कार्ट विद हॉपर। फिर यहाँ से मैंने रेड स्टोन पावर दिया ताकि वो क्लाइंब कर पाए, वरना ग्रेविटी है भाई MINECRAFT में भी, हाँ ठीक है। तो यहाँ से आगे बढ़ेगी। यहाँ पर मैंने ये रेल पावर्ड रेल इसलिए नहीं लगाई क्योंकि हमें इधर स्पीड कम चाहिए। इधर मैंने नीचे हॉपर लगाए बहुत सारे ताकि वो जितना सामान लेकर आए सारा तो खैर नहीं ड्रॉप हो पाएगा, बट हाँ थोड़ा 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 ड्रॉप होकर वो सीधा यहाँ से नीचे जाएगी बहुत तेज स्पीड में। और यहाँ पर मेरी एक मिस्टेक है, वेट, मुझे इधर रेड स्टोन पावर देनी पड़ेगी, यहाँ पर पावर नहीं थी। दोबारा से फोर्स मिलेगी और तुरंत नेदर में निकल जाएगी वो, ठीक है। अब उसके बाद इसने जितना सामान यहाँ पे ड्रॉप करा है इस हॉपर में, ये हॉपर इसको भेजेगा, ये इसको भेजेगा। अब ये वाला जो हॉपर, अरे इसकी ऐसी की तैसी, इलाइट्रा पहन के डबल जंप में दिमाग खराब होता है। हाँ तो ये वाला जो हॉपर है वो इसको भेजेगा। अगर वो रोटन फ्लैश हुआ तो इसमें चले जाएगा, अदरवाइज वो आगे भेज देगा। अब आगे वाला क्या देख रहा है, गोल्ड। अगर वो गोल्ड हुआ तो इसमें चले जाएगा और वरना ये आगे भेज देगा। अब आगे क्या जाने वाला है, दो चीज़ें तो यहाँ पर फ़िल्टर हो गई, आगे जाएगी गोल्डन स्वॉर्ड, गोल्डन स्वॉर्ड ही इसमें आने वाली है। फिर ये इसमें भेजेगा, ये इसमें भेजेगा, ये वाला आप देखो यहाँ पर इसकी शेप है इस तरफ, ये इसमें भेजेगा, फिर ये वाला इसको भेजेगा, और यहाँ से ये जो माइन कार्ड विद हॉपर है ये सामान इसमें से उठा के ऊपर फेंकेगी, फिर आएगी उठाने, फिर ऊपर फेंकेगी। अब ऊपर कहाँ फेंक रहे हैं मैं आपको दिखाता हूँ। ये पता नहीं मैंने बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया, मैं इसे सिंपल करूँगा, इसमें भी बहुत सी चीज़ें दिक्कत वाली है जो कि मुझे ठीक करनी है, बट ये वर्किंग है। तो ये ऊपर फेंक रही है, अरे सॉरी, हाँ ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे इधर मैंने बीच में एक हॉपर लगाया है ये वाला। अब ये हॉपर ये गोल्डन स्वॉर्ड ला रहा है ना, क्योंकि अब ये हॉपर क्या कर रहा है, इस माइन कार्ड को दे रहा है। माइन कार्ड विद हॉपर इसका सारा सामान उठा के नीचे वाली जो माइन कार्ड है वो सभी फर्नेस में डाल रही है। सारे फर्नेस मैंने लगाए हैं, बैक साइड से सामान नहीं आ रहे थे। बैक साइड इसलिए मैंने खाली छोड़ी है क्योंकि अगर मुझे कुछ डालना है, मान लो अब मेरे को ना यहाँ पर हॉपर्स लगाने हैं बहुत सारे, अब मैं एक इनफाइनाइट फ्यूल सोर्स बनाने वाला हूँ, कारपेट वाला बनाएंगे, कारपेट ड्यूप होगा और आपको पता होगा कि फर्नेस में स्मेल्टिंग के लिए कारपेट चलता है, तो हम लोग इसमें इनफाइनाइट कारपेट का सोर्स लगा के वो डाल देंगे ताकि कितनी भी लाइफ टाइम कितनी भी सॉर्ड आ जाए वो सारी की सारी अपने आप स्मेल्ट होते रहे, मुझे उसमें कुछ भी कोल वगैरह डालने की जरूरत ना पड़े। तो बस अब इतना ही काम मेरा बचा है, फटाफट से करके खत्म करते हैं। कारपेट ऊपर बनाने के लिए मुझे दोबारा से स्लाइम लेने जाना पड़ेगा, एक बार कासल में चेक करता हूँ, हो सकता होंगे। ओके गाइस, तो फाइनली मैंने वो मशीन बना दी है जिसके थ्रू मेरा नेदर वाले गोल्ड फार्म, नेदर नहीं नेदर की रूफ वाले गोल्ड फार्म से सारा सामान आएगा, यहाँ पर आकर सोर्ट होगा और जितना गोल्ड है वो ऑटोमेटिकली स्मेल्ट होके एक अलग से स्टोर हो जाएगा। ये एक बहुत बड़ी मशीन है जो कि मैंने एक बहुत छोटे एरिया में बना दी। जैसे कंप्यूटर नहीं होता, इतनी सारी चीज़ें एक बहुत इतनी सी पार्ट में। तो ये देखो जैसे यहाँ पर ये एक इनफाइनाइट फ्यूल सोर्स है, मतलब कारपेट ड्यूप हो रहा है। हम लोग कारपेट भी यूज कर सकते हैं, एक ड्यूपर मशीन हो गई है। अब वो जो कारपेट है वो इनफाइनाइट फ्यूल सोर्स का काम कर रहा है हमारे ऑटोमेटिक स्मेल्टर के लिए विद फाइव फर्नेस। उसमें अगर मैं कुछ भी कुक करना चाहता हूँ तो मुझे ऐसे कोल माइन करने की, ब्लेज वगैरह की कुछ भी जरूरत नहीं है, बस यहाँ पर वो स्मेल्ट हो जाएगा अपने आप, जाके कुक होके मुझे मिल जाएगा कोई भी सामान होगा। उसके बाद यहाँ पर हमने बनाया है ये अपना ऑटो सॉर्टर, छोटा सा है बट बहुत ज़्यादा बढ़िया है। मेरी एक माइन कार्ट, आ वेट वेट वेट, मेरी वाली माइन कार्ट तोड़ दी मैंने शायद गलती से। तेरी भैंस की टांग हमसे है, इधर ही। चलो अभी जल्दी से बैठते हैं इसके अंदर और एक मस्त टूर मार कर आते हैं। ये मैंने लगाई माइन कार्ट, ये बैठा, चल भाई चल चल चल, लेट्स गो. खाना निकाल। अच्छा नहीं नहीं नहीं, मेरे को उतरना पड़ेगा, माइन कार्ट टेलीपोर्ट हो जाएगी, बैठ के नहीं जा सकता मैं, ये बड़ी प्रॉब्लम है। ठीक करेंगे इसको भी। ओके, तो अभी हम लोग इसको पूरा टेस्ट करने वाले हैं ताकि मुझे भी एक आइडिया लग जाए सब कुछ सही से काम कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। तो सबसे पहले ना मैं अपनी माइन कार्ड को कहीं भी रखता हूँ। अब चलते हैं सीधा अपने फार्म पे और देख कर आते हैं कि आखिरकार वहां का क्या सीन है। ये देखो मेरी सारी की सारी माइन कार्ड विद हॉपर यहाँ से वापस जा रही है सामान लेकर।
एक माइन कार्ट खराब है। तो अभी सीन कुछ ऐसा है, वो सारी माइन कार्ड यहाँ पर आएँगे। ओ वेट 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 मुझे उतरना पड़ेगा। हाँ। ओ चली गई, मेरे को पैदल जाना होगा। तो वो सारा सामान वेट मैं इसको भी रोकता हूँ, एक मिनट। रुक तेरी ऐसी की तैसी। हाँ ये ठीक है। अभी मेरे को पैदल जाना पड़ता पूरा। तो हाँ मैं ये कह रहा था कि ये जितनी भी माइन कार्ड विद हॉपर है, उनका सामान है कलेक्ट करना प्लस ड्रॉप करना। तो वो यहाँ पर आएगी, सारा सामान इस तरीके से कलेक्ट करेगी, फिर यहाँ से घूमते हुए जाएगी और फिर यहाँ से आगे निकल लेगी। बट इसमें पता प्रॉब्लम ये है कि जो अपना फार्म है, मुझे उस पर थोड़ी देर एएफ के बैठना पड़ेगा ताकि वहाँ से थोड़ा बहुत सामान नीचे ड्रॉप हो। ये डेड कोरल हटाते हैं और मेरे पास रॉकेट जहाँ तक मेरे पास होने चाहिए इसके अंदर, वेट मैं इसके अंदर चेक कर लेता हूँ। तो गाइस अभी ना सीन कुछ ऐसा है कि जब तक मैं यहाँ पर नहीं होऊँगा ये फार्म काम नहीं करेगा। मुझे थोड़ी देर यहाँ पर एएफ के आकर बैठना ही पड़ेगा। ये फुली ऑटोमेटिक नहीं हुआ है क्योंकि MINECRAFT का सिस्टम है, चाहे आप कितना भी कुछ कर लो, हमें जब तक मैं यहाँ पर नहीं आऊँगा तब तक ये ऊपर से मॉब्स यहाँ पर नहीं गिरेंगे। तो मुझे यहाँ पर आकर थोड़ी देर एफ के बैठना है। तो गाइस देखो अभी ना सीन कुछ ऐसा है कि जब तक मैं इस फार्म पे ऊपर आकर, ऊपर ऐसा जरूरी नहीं है, मतलब मुझे ना यहाँ पर एफ के आकर बैठना ही पड़ेगा ताकि फार्म काम करना स्टार्ट हो। जब यहाँ पर मॉब्स आके गिरेंगे तभी वो मरेंगे, जब मरेंगे तभी सामान इकट्ठा होगा। तो मुझे यानी थोड़ी देर यहाँ पर एफ के बैठना पड़ेगा। जैसे भी सारी चेस्ट खाली है क्योंकि सामान कॉन्टीन्यूसली नीचे ड्रॉप होता जा रहा है। अगर नीचे थोड़ा स्पेस होगा तो मैं आपको कूद के दिखाता हूँ। वेट, मैंने यार कितना ज़्यादा तमीज में बनाया। ओ नहीं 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 नहीं, एक गलती गलती गलती, मुझे एक्स्ट्रा ब्लॉक्स तोड़ देने चाहिए ताकि ये सब मॉब्स इधर ना स्पॉन हो। चले नीचे निकलती रही ऐसे की तैसे। हाँ अब ठीक है, यहाँ पर ये फालतू ब्लॉक हटा देता हूँ, इनकी जरूरत ही नहीं है कोई। बस ये थोड़ा सेव करने के लिए मैंने उस टाइम लगा दिए थे, अभी इनको हटा देता हूँ। बस अब एकदम ये नीट एंड क्लीन हो चुका है, बस काम की चीज़ें यहाँ पर नजर आएगी। और थोड़ा, अरे यार ऊपर कहाँ से जाऊंगा मैं, कोई नहीं, अपने पास इलाइट्रा इतना भी कोई टेंशन वाला बात नहीं है, मैं घूम के आ जाऊंगा ना ऊपर। तो जैसे मैं यहाँ पर एफ के आके बैठूंगा, ये सब मरेंगे, सारा सामान नीचे ड्रॉप होना स्टार्ट होगा। अब चलते हैं यहाँ से नीचे, ठीक है मैं उड़ रहा हूँ ना, हाँ ठीक है, पता ही नहीं चला इतनी तेजी नीचे आ रहा था। लेट्स गो. अब वो सारा सामान ये देखो यहाँ पर आके ड्रॉप होना स्टार्ट हो गया। कुछ कुछ तो एक्सपी, अच्छा वो जो दो बंदे नीचे गिराए थे शायद ये वो एक्सपी है या फिर फार्म से ही आके गिर रही है, पता नहीं। और ये देखो कुछ कुछ सामान बाहर भी आके गिर रहा है, मुझे ठीक करना होगा इस फार्म को भी, काफ़ी हद तक ठीक करना होगा। थोड़ा ये मतलब बहुत ज़्यादा फैल के आ रहा है ना, तो ये नीचे गिर जा रहा है। बाकी ठीक है, यहाँ पर काफ़ी कुछ इसके अंदर कलेक्ट भी होगा धीरे धीरे। मुझे यार ये हॉपर वाला एरिया ना थोड़ा बहुत बड़ा करना होगा, जैसे मैंने इधर लगाए हैं ना सेम मुझे इस तरफ भी लगाने हैं, फिर कोई दिक्कत नहीं है। माइन कार्ट आएगी, सारा सामान इकट्ठा करके यूं घूम के अपना वेट चल जा। मैं शायद से गलत जा रहा हूँ, मेरी माइन कार्ट इधर आके भिड़ सकती है, बट कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके तो अभी मैं माइन कार्ट से उतर गया हूँ, अपने पास इलाइट्रा है। माइन कार्ट काफ़ी स्लो है इलाइट्रा के मुकाबले। तो हाँ मैं यही कह रहा था कि जो माइन कार्ट है, माइन कार्ट विद हॉपर है, वो यहाँ से आएगी, सामान इसमें ड्रॉप करके सारा वापस चले जाएगी। वो सारा सामान कलेक्ट करने के लिए इतनी सारी चेस्ट है यहाँ पर, धीरे धीरे करके सारा ड्रॉप होता जाएगा। मतलब जितनी स्पीड में कलेक्ट हो रहा है उससे ज़्यादा स्पीड में ड्रॉप हो रहा है, तो ऐसा नहीं है वो कुछ भी सामान वापस लेके चले जाएगी, ऑलमोस्ट सारा सामान यहाँ पर ड्रॉप हो जाएगा। फिलहाल हाँ मुझे यहाँ पर ऐसे ना राउंड मारने पड़ेंगे इस पर बैठ के, ताकि ये फार्म ना, ये एक एफ के फार्म नहीं है, तो मुझे इस माइन कार्ट में किसी एक ऐसे माइन कार्ट में बैठ के इन हॉपर्स की तरह मुझे भी ऐसे राउंड मारने ही पड़ेंगे। तो ये हो जाएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ से जब मतलब यहाँ पर भी एक माइन कार्ट है जो ऐसे गोल घूमेगी इस वर्ल्ड से उस वर्ल्ड में, फिर उसके बाद सारा सामान अपना यहाँ पर आता जाएगा। वैसे अभी मुझे इसके अंदर एक मिस्टेक जो लग रही है वो यही है कि शायद से इस वर्ल्ड में आने के बाद माइनकार्ट काम नहीं करती, तो मुझे वहाँ पे ड्रॉपर लगाने पड़ेंगे ताकि वो सामान इधर फेंके और इधर कुछ हॉपर होंगे जो सामान कलेक्ट कर लेंगे। बस ये काफी ज्यादा सिंपल सा है। अपनी मशीन में भी थोड़ी बहुत मिस्टेक है जो कि हमें ठीक करनी है, मतलब मिस्टेक नहीं है, इसे हम लोग और फास्ट बना सकते हैं। बाकी आपको क्या लगता है कि मुझे इसमें चेंजेस करने चाहिए, मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताना। तो चलो गाइस आज की सारी वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वाली वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को जाके लाइक जरूर करना और मुझे कमेंट्स में जाके इसी टाइप के और भी क्रेजी आइडियाज बताना कि मुझे और क्या-क्या करना चाहिए। बाकी अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे वो जो रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दो, ताकि जैसे मैं न्यू वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो आज के सारी वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।